नमस्कार, मैं हूं Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूंगा आपके कुछ सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं ये सवाल जवाब का सिलसिला और लेते हैं पहला सवाल जो पूछा है गोपाल तलोकार जी ने। गोपाल जी, आपने कहा है कि आप अकोला महाराष्ट्र के रहने वाले हैं और आपकी उम्र है इक्यावन साल और आपने अपने गोल्स भी बताए हैं। छः साल के बाद तीस लाख रुपए आपको चाहिए बेटी की शादी के लिए और छः साल के बाद हर साल आपको पाँच लाख रुपए चाहिए पाँच साल के लिए और वो चाहिए बेटे की पढ़ाई के लिए। और साथ ही आपने कहा है कि रिटायरमेंट के लिए आपको पेंशन मिलेगी तो उसकी आपको चिंता नहीं है। तो आपको बेटी की शादी और बच्चे की पढ़ाई, ये दो गोल्स के लिए आपको पैसे चाहिए। और एनपीएस में आप हर साल फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ इन्वेस्ट कर रहे हैं। उसके अलावा mutual funds में एस I Ps हैं, Motilal Oswal mid cap fund में thousand rupees, H D F C defence fund में thousand rupees, Nippon India small cap में thousand, Tata digital India fund में thousand, S B I focused equity fund में थाउजेंड और S B I technology opportunity fund में थाउजेंड रुपीज़ की एस I P है। बाकी शेयर मार्केट में पाँच लाख रुपए आपने लॉन्ग टर्म के लिए और पाँच लाख रुपए स्विंग ट्रेडिंग भी आप करते हैं, पाँच लाख उसके लिए आपने रखा हुआ है। अब मैं आपको बता दूं कि स्विंग ट्रेडिंग से कितना आपका प्रॉफिट होगा वो कहना मुझे मुश्किल है, मुझे नहीं मालूम उसके बारे में कि आप किस तरह से क्या कर रहे हैं। साथ ही शेयर्स भी आपने कौन से लिए हुए हैं वो भी मुझे जानकारी नहीं है और मैं उस पर कमेंट नहीं कर पाऊँगा। लेकिन इतना बता सकता हूं कि जो आपके financial गोल्स हैं और जितना investment आप कर रहे हैं उसके बीच में गैप है। आप एसआईपी कर रहे हैं six thousand rupees per month की और आपने कहा है कि छः साल का आपका investment होराइजन है। तो यदि मैं ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर एज्यूम करूं तो लगभग six lakh twenty one thousand rupees इकट्ठा हो सकते हैं mutual fund से। और जैसा आपने कहा है कि आपका टारगेट है तीस लाख का, मैं बाकी बात नहीं कर रहा हूं कि आपको पाँच लाख रुपए हर साल चाहिए पाँच साल के लिए बच्चे की पढ़ाई के लिए। अगर मैं तीस लाख की भी बात करूं तो उसके लिए लगभग उनतीस हज़ार रुपया महीना, twenty nine thousand rupees per month की एस I P आपको करनी होगी। तो इसके लिए आप जो इन्वेस्ट कर रहे हैं और जो आपके financial गोल्स हैं वहाँ पर गैप है, आपको अपना investment बढ़ाना होगा। अब बात करते हैं आपके पोर्टफोलियो की, यानी कि जो schemes आपके पोर्टफोलियो में उसकी।
आपके पोर्टफोलियो में थीमेटिक, सेक्टोरल इस तरह के फंड्स हैं और मैं आपको बता दूं कि जो आपका investment होराइजन है सिक्स इयर्स का, उसके हिसाब से ये पोर्टफोलियो सूटेबल नहीं है, क्योंकि थीमेटिक फंड्स हों या फिर सेक्टोरल फंड्स हों, इनमें रिस्क ज़्यादा होता है और आपको ये भी जानकारी होनी चाहिए कि किस वक्त पर कौन सी थीम अच्छा परफॉर्म कर सकती है। जैसे कि मान लीजिए हम बात करते हैं डिफेंस थीम की। डिफेंस स्टॉक्स ने या इस थीम ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है लास्ट वन ईयर में, आप कह लीजिए इससे थोड़ा और समय पहले की हम बात करें तो अच्छी खासी रैली यहाँ पर हो चुकी है। अब इवन यदि आप बात करें H D F C defence fund की, तो एन एफ ओ से लेकर, यानी कि जब फंड लॉन्च हुआ था तब से लेकर अब तक इस फंड ने आ, करीब 50 परसेंट की ग्रोथ दिखाई है। तो जून 2023 में फंड लॉन्च हुआ था और हम बात कर रहे हैं दिसंबर 2023 में, तो इतने कम समय में 50 परसेंट से एनएवी ऑलरेडी अप्रिसिएट हो चुकी है। तो अब ऐसी उम्मीद करना कि इस फंड से आपको इस तरह के रिटर्न्स मिल पाएंगे अगले एक दो साल में, थोड़ा मुश्किल लगता है। और इसी तरह आपके पोर्टफोलियो में दो टेक्नोलॉजी फंड भी हैं, टाटा डिजिटल इंडिया फंड और साथ ही SBI technology opportunities fund. तो बेहतर होगा यदि आप छः साल के हिसाब से इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपके पास large and mid cap fund और फ्लेक्सी कैप फंड्स, इस तरह के फंड्स हों तो ये सही रहेगा। ऐसा नहीं है कि फंड्स ख़राब हैं, लेकिन आपका जो investment होराइजन है उसके हिसाब से ये सूटेबल शायद नहीं है और पोर्टफोलियो में रिस्क काफ़ी बढ़ गया है। तो थोड़े से बदलाव आपको करने चाहिए और साथ ही आपको एसआईपी का अमाउंट भी बढ़ाना चाहिए। All the best to you. बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है दीपेश गुलरजानी ने। दीपेश जी, आपने बताया है कि आप कुछ फंड्स में एसआईपी कर रहे हैं। पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में 2500, Mahindra Manulife multi cap fund में 2500, निप्पॉन इंडिया स्मॉल कैप में 5000, JM financial mid cap fund में 5000 और साथ ही ICICI prudential value discovery fund में फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ, सब मिलाकर बीस हज़ार रुपये की एसआईपी चल रही है। और आपने कहा है कि आप हर साल टॉपअप भी करेंगे 10 से 15 परसेंट से और जानना चाहते हैं कि 10 से 20 साल में कितना पैसा बन सकता है। और आ, मैं आपको बता दूं कि आपकी चॉइस ऑफ schemes अच्छी है, क्योंकि आपने large cap, mid cap, small cap, multi cap, flexi cap सभी तरह के फंड्स में एक्सपोजर लिया हुआ है और ये अपनी कैटेगरी के अच्छे फंड्स हैं। साथ ही आपने एक वैल्यू स्टाइल फंड को भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल किया है, तो मेरे हिसाब से ये एक अच्छा पोर्टफोलियो है लॉन्ग टर्म के हिसाब से। अब आपने पूछा कि कितना पैसा बन सकता है यदि मैं 12 परसेंट के सी ए जी आर पर कैलकुलेट करूं तो 10 इयर्स में आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं around one crore sixty five lakh rupees यदि आप 10 परसेंट से स्टेप अप करते हैं तो यानी कि ट्वेंटी थाउज़ेंड पर मंथ की एसआईपी अभी है, टेन परसेंट से आप स्टेप अप करेंगे और मैंने बताया दस साल में। वहीं टेन परसेंट से स्टेप अप करेंगे लेकिन नज़रिया आपका होगा बीस साल का, तो ऐसे में लगभग three crore seventy two lakh rupees इकट्ठा हो सकते हैं। वहीं यदि बीस साल के लिए आप इन्वेस्ट करें और आप स्टेप अप करेंगे फिफ्टीन परसेंट से टेन परसेंट की जगह पर, तो लगभग फाइव करोड़ सेवेंटी टू लाख रुपीस यहाँ पर आप एक्यूमुलेट कर पाएंगे यदि ट्वेल्व परसेंट का सी ए जी आर यहाँ पर आपको मिलता है। और उम्मीद की जा सकती है कि यदि हम बीस साल की बात करें तो इससे भी बेहतर रिटर्न्स शायद मिल सकें। तो आप अपने निवेश को जारी रखिए और समय के साथ टॉप अप करते रहिए। All the best to you. और लेते हैं अगला सवाल, और इनका नाम यहाँ पर चैनल पर लिखा हुआ है एंथ्रा एक्स। तो मैं आपका सवाल यहाँ पढ़ देता हूँ। आपने पूछा है कि यदि फादर सन के अकाउंट में बारह लाख रुपए कैश डिपॉजिट करे तो क्या टैक्स चुकाना होगा? कैश बिल्कुल डिपॉजिट ना करें, क्योंकि पहला सवाल तो ये उठेगा कि इतना कैश आया कहाँ से। दूसरी बात यह है कि यदि पिता पुत्र को गिफ्ट दे उस पर कोई टैक्स नहीं लगता, लेकिन क्योंकि आपने कहा कि कैश डिपॉजिट करेंगे तो ये प्रूव करना मुश्किल हो जाएगा कि वो पैसा जो है वो फादर ने सन को दिया है या कहीं और से आया है। तो कैश डिपॉजिट ना करें। बाकी यदि फादर सन को गिफ्ट करते हैं कितना भी अमाउंट, तो उस पर कोई टैक्स नहीं लगता। तो आप ऑनलाइन पेमेंट ले लें, आप चेक के द्वारा पेमेंट ले लें, लेकिन कैश अवॉइड करें। और ऐसा भी नहीं है कि आप फादर को बोलें कि जो कैश पड़ा हुआ है उसको अपने बैंक अकाउंट में जमा कर दें, तो पहले वो कैश आया कहाँ से है उसका आपके पास में कुछ एविडेंस होना चाहिए। अदरवाइज़ टैक्स की बात तो अलग है, लेकिन साथ में यदि वो कैश है और वो अनअकाउंटेड है तो ये आपके लिए एक प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। लेकिन टैक्स पेड Money है तो फिर कोई प्रॉब्लम नहीं है। बढ़ते हैं आगे और लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है संदीप रे ने। संदीप जी, आपने बताया कि आप हैं एक अग्रेसिव इन्वेस्टर और रिटायरमेंट प्लानिंग के लिए पंद्रह साल में आप दो करोड़ रुपए इकट्ठा करने का टारगेट लेकर चल रहे हैं और पंद्रह हज़ार की एसआईपी चल रही है और ढाई लाख रुपए अभी तक आपके पोर्टफोलियो की वैल्यू है। और आपने पूछा है कि कैन आई अचीव दिस. आप जानते हैं कि म्यूचुअल फंड्स में रिटर्न्स गारंटीड नहीं होते हैं, लेकिन 12 परसेंट के सी ए जी आर पर यदि मैं कैलकुलेट करूं तो जो Two lakh fifty thousand rupees accumulate हो गए हैं और फिफ्टीन थाउजेंड पर मंथ की एसआईपी है, तो ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर पंद्रह साल में लगभग एट्टी फाइव लाख रुपीज़ इकट्ठा हो पाएंगे। यदि आप एस I P amount को पंद्रह हज़ार से बढ़ाकर लगभग twenty three thousand rupees per month कर देते हैं और साथ ही हर साल टेन परसेंट से स्टेप अप करते हैं, तो फिर ट्वेल्व परसेंट के सी ए जी आर पर दो करोड़ रुपए इकट्ठा हो सकते हैं। और यदि इस वक्त पर अमाउंट बढ़ाना मुमकिन नहीं है तो कोई बात नहीं, आप टेन परसेंट से स्टेप अप तो हर साल करते ही जाएं और बीच बीच में जब जब पैसा अवेलेबल हो आपके पास तब आप और बढ़ाते रहें। तो इस तरह से भी आप अपना जो गोल है उसे अचीव कर पाएंगे। तो आप निराश ना हो, आप बिल्कुल आगे इसी तरह बढ़ते रहें, लेकिन समय के साथ आपको अपने investment को बढ़ाना होगा, ये आप ध्यान रखें। अब बात करते हैं स्कीम्स की। तो पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में आप फाइव थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी कर रहे हैं, ये एक अच्छा फंड है, आप बिल्कुल इसमें कंटिन्यू कीजिए। S B I small cap fund में थ्री थाउजेंड और क्वांट स्मॉल कैप फंड में थ्री थाउजेंड, साथ ही Mirae asset mid cap fund में four thousand rupees. Mirae asset mid cap fund भी अच्छा है, लेकिन S B I small cap और क्वांट स्मॉल कैप फंड में आप छः हज़ार रुपये की एस I P कर रहे हैं, ये थोड़ी ज़्यादा है। और देखिए, आपने कहा है कि आप एक अग्रेसिव इन्वेस्टर हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि स्मॉल कैप में आपको हमेशा बेहतर रिटर्न्स मिलेंगे। तो ज़्यादा रिस्क लेकर ऐसा नहीं है कि रिटर्न ज़्यादा हो जाएंगे। आपका जो पोर्टफोलियो है वो वेल डाइवर्सिफाइड और बैलेंस्ड होना चाहिए। तो बेहतर होगा यदि आप स्मॉल कैप फंड में एक्सपोजर कम करें और उसकी जगह पर आप एक large and mid cap fund या फिर एक मल्टी कैप फंड को अपने पोर्टफोलियो में शामिल करें। और अब लेते हैं आज का आखिरी सवाल जो पूछा है अनुपम कुमार ने। अनुपम जी, आपने बताया है कि आपके पास है Mirae asset emerging blue chip fund जिसमें 2000 की आप एसआईपी कर रहे हैं। ये एक लार्ज मिड कैप फंड है, अच्छा फंड है। और केनरा रोबेको स्मॉल कैप फंड, इसमें 1200, टाटा स्मॉल कैप फंड में 1200, तो दोनों मिलाकर हो गया 2400। PGIM India mid cap opportunities fund में भी एसआईपी चल रही है 1200 की। ICICI Prudential Nasdaq 100 index fund में 600 की एसआईपी। ओके, और आपने पूछा है कि 25 साल का आपका जो investment होराइजन है उसके हिसाब से कैसा पोर्टफोलियो है। स्कीम सभी अच्छी हैं। आपके पास large and mid cap fund है, स्मॉल कैप फंड है और मिड कैप फंड है और इंटरनेशनल फंड भी आपके पास है, लेकिन उसमें एक्सपोजर काफ़ी कम है। आप समय के साथ investment को बढ़ाते रहिए, बाकी स्कीम्स अच्छी हैं, आप इन स्कीम्स के साथ आगे बढ़ सकते हैं। All the best to you. तो आज इस video में इतना ही। मैंने कुछ सवालों के जवाब दिए और मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको ठीक से समझ में आई होगी। इसी तरह से अपने सवाल और सुझाव आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें और मुझे दीजिए इजाज़त, अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you, जय हिंद। Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।